Guys welcome to exams with MS YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि क्लास एलेवेंथ बायोलॉजी के विषय में कितने परसेंट सिलेबस अब कम कर दिया गया है। मतलब सत्र 2022 21-22 में अब आपको कितने टॉपिक्स पढ़ने हैं और कौन से टॉपिक्स ऐसे हैं जो कि अब आपको नहीं पढ़ने पड़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम जानते हैं कि इस बार भी कोविड नाइन्टीन के कारण पढ़ाई लेट स्टार्ट हुई है, जिसके चलते कुछ सिलेबस कम किया गया। क्लास नाइन से क्लास ट्वेल्थ तक हर किसी क्लास में थर्टी परसेंट सिलेबस कम किया गया है हर एक सब्जेक्ट का। तो यहाँ पर तीस परसेंट सिलेबस पहले हम वो देखेंगे जो कि अब आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा। बड़ी अच्छी बात हो, होने वाली है अब आपके लिए। बट अगर आप नीट ईट की तैयारी कर रहे हैं, कर, करना चाहते हैं या आगे करेंगे तो फिर आपको ये कहीं ना कहीं पढ़ने ही पड़ेंगे टॉपिक सभी। तो बोर्ड परीक्षा के लिए ये टॉपिक अब हटा दिए गए हैं, अब क्या ही कहें इसके बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे कि जो यूनिट फर्स्ट है सजीव जगत की विविधता, इसमें क्या हटा दिया गया है दोस्तों। यहाँ पर सजीव जगत ये टॉपिक नहीं पढ़ना है आपको। इसमें कौन-कौन से टॉपिक्स आते हैं, वर्गिकी, वर्गीकरण विज्ञान, वर्गिकी के अध्ययन हेतु साधन, ठीक है, म्यूजियम, प्राणी पार्क, हर्बेरियम, ये सभी टॉपिक्स अब आपके नहीं पढ़ने रह, अ, नहीं पढ़ने होंगे। इसके बाद उद्यान, ये सभी टॉपिक्स अब आपको नहीं पढ़ने। वनस्पति जगत में आपको आप, अ, क्या कम कर दिया गया यहाँ पर आप देख सकते हैं। एंजियोस्पर्मी तीन से पाँच प्रमुख एवं विभेदीकरण, अ, विभेदीकारक लक्षण एवं प्रत्येक कम से कम प्रत्येक के कम से कम दो उदाहरण, ठीक है। एंजियोस्पर्म वर्ग तक वर्गीकरण, विशिष्ट लक्षण उदाहरण, ये भी हट चुका है अब। इसके बाद जो चैप्टर है हमारा जंतुओं और पौधों की संरचनात्मक संगठना, इसमें पुष्पी पौधों की शारीरिकी मतलब एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स ये हट चुका है। शारीरिकी एवं रूपांतरण ये टॉपिक हटा है। इसके बाद पुष्पी पौधों की आकारिकी, ये फिजियोलॉजी से हटा है। पुष्पी पौधों की शारीरिकी मतलब फिजियोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स, इसमें शारीरिकी एवं रूपांतरण हटे हैं। और पुष्पी पौधों की आकारिकी मतलब एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स जो कि एंजियोस्पर्म्स होते हैं, ये भी अब आपको नहीं पढ़ने हैं। इसमें क्या है, पुष्पी पादपों के विभिन्न भागों जैसे जड़, तना, पत्ती, फल और बीज की आकारिकी एवं कार्य, तो ये सब हट चुका है। जो कि हम स्ट्रक्चर पढ़ते थे, चाहे वो जड़ हो, तना हो, पत्ती हो, फल हो, ये सभी अब नहीं पढ़ना है। प्रयोगात्मक पाठ्यक्रम से संबंधित प्रयोगों के साथ कराया गया, तो मतलब इसको प्रैक्टिकल में डाल दिया गया। जड़, तना, पत्ती, फल और बीज, इनकी जो एनाटॉमी पढ़ते थे हम क्लास फर्स्ट ईयर में, इनको अब प्रैक्टिकल में कहीं ना कहीं कराया जाएगा। इसके बाद जंतुओं की संरचनात्मक संगठना, इसमें कॉकरोच की आकारिकी जो होती थी वो अब आपको नहीं पढ़नी है। सभी तंत्र इसके हमें पढ़ने पड़ते थे, विभिन्न तंत्रों के कार्य जो होते थे कॉकरोच के सभी तंत्र पढ़ने पड़ते थे, जैसे पाचन तंत्र, परिसंचरण तंत्र, इसके बाद श्वसन तंत्र, तंत्रिका तंत्र एवं जनन तंत्र का संक्षिप्त वर्णन, ये नहीं पढ़ना है अब, ठीक है। इसके बाद आपको यूनिट थर्ड में क्या हटाया गया है। यूनिट थर्ड में आप देखेंगे कि कोशिका संरचना एवं कार्य, इसमें कोशिका जीवन की इकाई चैप्टर से केंद्रक कला, क्रोमेटिन और केंद्रक, ये तीन टॉपिक हटा दिए गए हैं। इसके बाद प्लांट फिजियोलॉजी से क्या हटाया गया है, यहाँ पर प्लांट फिजियोलॉजी से काफ़ी सारे टॉपिक हटाए गए हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि पौधों में परिवहन, जल, पोषक पदार्थ एवं गैसों का संवहन, कोशिकीय परिवहन, विसरण, सहज विसरण, सक्रिय परिवहन, पादप जल संबंध, अंतःशोषण, जल विभव, परासरण, जीवद्रव्य कुंचन, लंबी दूरी तक जल परिवहन, अवशोषण, एपोप्लास्ट, सिम्प्लास्ट, वाष्पोत्सर्जन, वाष्पोत्सर्जनाकर्षण, ठीक है, मूल दाब, बिंदु श्रवण, वाष्पोत्सर्जन, स्टोमेटा का खुलना एवं बंद होना, खनिज पोषकों का अंतर्ग्रहण एवं परिवहन, खनिज पदार्थों का स्थानांतरण, फ्लोएम द्वारा परिवहन, ठीक है, दाब प्रवाह या सामूहिक प्रवाह परिकल्पना, गैसों का विसरण, ये हट हट चुके हैं टॉपिक। इसके बाद इसके बाद खनिज पोषण नाम का जो चैप्टर रहता है, खनिज पोषण आप देख रहे हैं यहाँ पर, तो खनिज पोषण में कौन से टॉपिक हटे हैं, आवश्यक खनिज तत्व, वृहत एवं सूक्ष्म जो माइक्रो एलिमेंट्स होते हैं, माइक्रो एलिमेंट्स होते हैं, दो तरह के पोषक तत्व होते हैं पौधों में, तो वो और उनके जो कार्य होते हैं वो अब आपको नहीं पढ़ने हैं। इसके बाद अनिवार्य तत्वों की अपर्याप्तता के लक्षण, इसके बाद कौन से टॉपिक, खनिज लवणीय विषाक्तता, मतलब किसी खनिज की अगर पौधों में अधिकता या कमी हो जाती है तो फिर क्या हो सकता है, वो नहीं पढ़ना। हाइड्रोपोनिक्स का सामान्य ज्ञान, जो पौधे पानी में उगाए जाते हैं, हाइड्रोपोनिक्स पूरी उसकी विज्ञान होती है, तो वो वो उसका जो सामान्य ज्ञान था वो भी हट चुका है। इसके बाद नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म, जो नाइट्रोजन उपापचय है, इसके बाद नाइट्रोजन साइकिल, जैव नाइट्रोजनी, इस तरह की तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पर काट दिए गए। नीट में ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो कहीं ना कहीं अगर आप सीरियस हैं नीट को लेके और आप ट्वेल्थ में हैं, यूपी बोर्ड में हैं, तो फिर आपको ये कहीं ना कहीं टॉपिक कर लेने चाहिए। बट बोर्ड में इनको थोड़ा थोड़े समय के लिए आप इग्नोर कर देना, लेकिन नीट में आप इन सभी टॉपिक्स को इग्नोर नहीं कर सकते। इसके बाद पादप वृद्धि एवं परिवर्धन नामक चैप्टर से बीजों का अंकुरण हटा है, पादप वृद्धि की प्रवस्थाएं एवं पादप वृद्धि दर, इसके बाद वृद्धि की परिस्थितियां, विभेदीकरण, ठीक है, विभेदीकरण, पुनर्विभेदीकरण, पादप कोशिका के विकास का वृद्धि क्रम, बीज प्रसुप्तावस्था, इसके बाद बसंतीकरण और दीप्तिकालिका, दीप्तिकालिता, ये हट ये हट गए हैं टॉपिक, सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। इसके बाद मानव कार्य की मतलब ह्यूमन फिजियोलॉजी में पाचन एवं अवशोषण से आहार नाल एवं पाचक ग्रंथियां, पाचक एंजाइम एवं आहार नाल की आहार नाल की श्लेष्मा द्वारा स्रावित गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल हार्मोन का कार्य। इसके बाद पेरिस्टालसिस, क्रमांकुचन जो गति होती है, पाचन, अवशोषण एवं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एवं वसा का स्वांगीकरण, प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट एवं वसा का कैलोरिक महत्व, कैलोरिक वैल्यू जो होती थी। इसके बाद बहिक्षेपण हट चुका है, पोषण एवं पाचन तंत्र की विकृतियां जैसे प्रोटीन एनर्जी मैलन्यूट्रिशन होता है, पेम, ठीक है, पीईएम। इसके बाद अपच इनडाइजेशन जो होता है, इसके बाद कॉन्स्टिपेशन, वमन, पीलिया, ये सभी नॉर्मल आपको डिजीज़ बताई जाती थी जो कि डाइजेशन सिस्टम से रिलेटेड होती थी। इसका छोटे छोटे क्वेश्चंस आपको मिल सकते थे, बट ये अब आपको नहीं पढ़ना है। गमन एवं संचलन से गति के प्रकार, ठीक है, सिलिएटेड हो या फ्लैजिलेटेड हो। इसके बाद मस्कुलर जो होती थी गति वो हटा दी गई है। कंकाल तंत्र और इसके कार्य हट गए हैं। संधि संधियाँ संधियाँ पेशी संधियाँ पेशी और कंकाल तंत्र के विकार, माइस्थेनिया ग्रेवीज हटा दिया गया है। इसके बाद टिटेनी जो टिटनेस होता है वो उसको बताते थे, वो हट चुका है। पेशीय दुष्पोषण, संधिशोथ, अस्थि सुषिरता, ऑस्टियोपोरोसिस इसको कहते हैं, ये पढ़ाया जाता था। इसके बाद गाउट, ठीक है, जिसे गठिया भी कहते हैं। इसके बाद तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय चैप्टर से क्या हटाया गया है, संवेदिक अभिग्रहण, संवेदी अंग, आंख और कान की प्रारंभिक संरचना और कार्य, ये हटा दिया गया है। इसके बाद दोस्तों प्रैक्टिकल से काफ़ी सारे टॉपिक्स यहाँ पर हटाए गए हैं। ये प्रैक्टिकल से टॉपिक आपके टीचर बताएंगे कि कौन से प्रैक्टिकल जो कराएंगे वो वो सिलेबस के अकॉर्डिंग ही कराएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सभी प्रैक्टिकल के टॉपिक हैं। इसके बाद जो सत्तर नंबर का सत्तर नंबर का जो पेपर होगा, जो कि सत्तर परसेंट सिलेबस अब आपका बचा है, उसमें आपको ये सभी यूनिट मिलने वाली हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि सजीव जगत की विविधता, ये यूनिट फर्स्ट है, इससे सात नंबर के क्वेश्चंस आएंगे। इसके बाद जंतु और पौधों की संरचनात्मक संगठना, इससे बारह नंबर के क्वेश्चन आएंगे। कोशिका संरचना और कार्य, इससे पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। पादप कार्य की मतलब प्लांट फिजियोलॉजी, इससे अट्ठारह मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। और ह्यूमन फिजियोलॉजी, ठीक है, पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, ठीक है, इससे भी अट्ठारह मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। तो टोटल सत्तर नंबर के क्वेश्चन आएंगे। अब ढेर सारे टॉपिक्स अब आपको यहाँ पर मिलेंगे जो कि अब आपको पढ़ना है। ये सभी टॉपिक्स हैं जो कि अब आपको पढ़ने हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छे से सिलेबस घटाया गया है क्लास एलेवेंथ में, जहाँ तक मुझे दिख रहा है। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पर जो पहला चैप्टर है, पहली यूनिट है, वो है सजीव जगत की विविधता। अब हम लोग पढ़ने, अब हम लोग देखने जा रहे हैं जो सिलेबस आपको पढ़ना है, ठीक है, जो टॉपिक्स आपको करने हैं। इसमें सजीव जगत, इसमें क्वेश्चन मिलेगा आपको सजीव जगत क्या है, जैव विविधता, वर्गीकरण की आवश्यकता, जीवन के जो तीन डोमेन्स हैं उनके बारे में पढ़ना होगा। इसके बाद जातियों की संकल्पना एवं वर्गीकीय एवं वर्गीकीय क्रमबद्धता। इसके बाद द्विनामकरण पद्धति, कैरोलस लीनियस वाली जो द्विनाम पद्धति है वो पढ़नी होगी। इसके बाद जीव जगत का वर्गीकरण, इसमें फाइव जो पांच जगत वर्गीकरण होता है विटेकर ने दिया था, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई के प्रमुख लक्षण एवं प्रमुख समूहों में वर्गीकरण। इसके बाद लाइकेन वायरस एवं वायरॉइड्स, लाइकेन वायरस देखिए यहाँ पर है लाइकेन वन सेकेंड, लाइकेन, वायरस, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और वायराइड्स। इसके बाद वनस्पति जगत में क्या पढ़ना है, वनस्पति जगत में पौधों के प्रमुख लक्षण एवं प्रमुख समूहों में वर्गीकरण। इसमें एल्गी मिलेगा आपको, ब्रायोफाइटा मिलेगा, टेरिडोफाइटा मिलेगा और जिम्नोस्पर्म्स मिलेंगे। इसके बाद जंतु जगत में आप देखेंगे, जंतु जगत में क्या पढ़ना है कि जंतुओं के प्रमुख जंतुओं के प्रमुख लक्षण एवं वर्गीकरण, नॉन कॉर्डेट संघ तक एवं कॉर्डेट्स वर्ग तक, तीन से पांच प्रमुख लक्षण एवं प्रत्येक के कम से कम दो उदाहरण ये आपको पढ़ने होंगे। इसके बाद जंतुओं और पौधों की संरचनात्मक संगठना, इसमें पुष्पी पौधों की आकार की, इसमें फ्लोरेसेंस मतलब पुष्प क्रम पढ़ना होगा, पुष्प पढ़ना होगा, एक फैमिली का वर्गीकरण सोलेनेसी अथवा लिलिएसी, तो एक ही फैमिली अब आपको पढ़नी है प्लांट्स की, वो या तो सोलेनेसी आप पढ़ सकते हैं या फिर लिलिएसी पढ़ सकते हैं। इसके बाद जंतुओं की संरचनात्मक संगठना, ठीक है, इसमें जो एनिमल टिश्यूज होते हैं जंतु ऊतक, उनके बारे में पढ़ाया जाएगा। इसके बाद सेल वाला जो चैप्टर है, कोशिका संरचना एवं कार्य, इसमें आपको सेल थ्योरी पढ़नी है, कोशिका सिद्धांत, कोशिका जीवन की आधारभूत इकाई, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल की स्ट्रक्चर, संरचना, पादप एवं जंतु कोशिका, इसके बाद सेल एनवेलप, कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति, कोशिका अंगक, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम, इसके बाद एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो अंता अंतःप्रद्रव्यीय जालिका होती है, इसके बाद गाल्जी बॉडी, लाइसोसोम्स, रिक्तिका, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, लवक, माइक्रोबॉडीज, ठीक है, साइक्लोस्केलेटन जो होता है, कोशिका कंकाल उसको कहते हैं, जिस पर पूरा सेल सिस्टम सधा हुआ होता है, वो पढ़ना है। इसके बाद सीलिया है, फ्लैजिला है, जिससे ये मूवमेंट्स करती हैं सेल्स, सीलिया, फ्लैजिला, सेंट्रियोल्स और फिर केंद्रक आपको पढ़ना होगा। फिर चैप्टर मिलेगा आपको जैविक अणु या जैव अणु, ठीक है, इसमें कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, तो इसमें आपको पढ़ने हैं सजीव कोशिकाओं का रासायनिक संगठन, जैविक अणु, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, न्यूक्लिक अम्ल की न्यूक्लिक अम्ल की संरचना और कार्य। इसके बाद एंजाइम प्रकार, गुण एवं एंजाइम क्रिया, कोशिका चक्र एवं कोशिका विभाजन, इसमें आपको सेल साइकिल, सूत्री एवं अर्धसूत्री, समसूत्री और अर्धसूत्री, माइटोसिस और मियोसिस इस पढ़ना होगा और इसका महत्व भी आपको पढ़ाया जाएगा कि दोनों प्रकार के विभाजन का क्या महत्व है। इसके बाद जो प्लांट फिजियोलॉजी है, प्लांट पादप कार्यिकी है, उसमें उच्च पादपों में प्रकाश संश्लेषण पढ़ना पड़ेगा। प्रकाश संश्लेषण स्वपोषी पोषण का एक माध्यम है। प्रकाश संश्लेषण का क्षेत्र, प्रकाश संश्लेषण में प्रयुक्त वर्णक। इसके बाद प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश रासायनिक, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश रासायनिक एवं जैव संश्लेषी प्रवृत्ति, चक्रीय एवं अचक्रीय फोटो फास्फोराइलेशन, ठीक है, फास फोटो फास्फोराइलेशन और फिर रासायनिक परासरण परिकल्पना, प्रकाशीय श्वसन सी थ्री एवं सी फोर पथ, प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारक।
सभी टॉपिक प्रकाश संश्लेषण से रिलेटेड है। इसके बाद पौधों में श्वसन आपको पढ़ना होगा, गैसों का आदान प्रदान कैसे होता है पौधों में, कोशिकीय श्वसन, ग्लाइकोलिसिस क्या है, किण्वन क्या है, टीसीए साइकिल क्या है, ठीक है। इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक स्थानांतरण क्या है, इसके बाद ऊर्जा संबंध, उत्पादित एटीपी अणुओं की संख्या एंड एम्फीबॉलिक पथ और श्वसन गुणांक, रेस्पिरेशन क्वोटिएंट क्या होता है, ये पढ़ना होगा। पादप वृद्धि एवं परिवर्तन में वृद्धि नियंत्रक ऑक्सिन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन, एथाइलिन और एब्सिसिक एसिड, ये हार्मोन्स आपको पढ़ने होंगे। इसके बाद मानव कार्यिकी आप यहाँ पर देखेंगे, मानव कार्यिकी में आपको मिलेगा जंतुओं में श्वसनांग, मानव श्वसन, मानव का श्वसन तंत्र, श्वसन की क्रियाविधि एवं इसका नियंत्रण। इसके बाद क्या आपको मिलता है, गैसों का विनिमय, गैसों का परिवहन, गैसों का विनिमय, गैसों का परिवहन। इसके बाद श्वसन का नियमन, श्वसनीय आयतन जो होते हैं, श्वसन के विकार आपको पढ़ने को मिल जाएंगे, दमा, एम्फिसेमा और व्यावसायिक जो डिजीज़ होती हैं, व्यावसायिक श्वसन रोग, ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिजीजेज ORD इनको कहते हैं। यहाँ पर अब परिसंचरण एवं देह तरल में जो रुधिर वाला चैप्टर होता है, जो सर्कुलेशन सिस्टम होता है, उसमें क्या पढ़ना होगा, ब्लड का structure, blood groups, clotting of blood, लसिका की संरचना एवं कार्य, मानव परिसंचरण तंत्र, रुधिर संरचना, ठीक है, cardiac cycle, cardiac output, ECG, दोहरा परिसंचरण, दोहरा परिसंचरण मोस्ट इंपॉर्टेंट है नीट के लिए अगर आप जा रहे हैं तो अच्छे अच्छे टॉपिक्स हैं सभी ये। परिसंचरण तंत्र की विकृतियां जैसे हाई बीपी, लो बीपी है, coronary artery disease, angina pectoris और हार्ट फेल्योर, ये सभी हैं। इसके बाद उत्सर्जी उत्पाद एवं निष्कासन, इसमें आपको उत्सर्जन की विधियां, एमिनोटेलिज्म, यूरियोटेलिज्म, यूरिकोटेलिज्म, मानव उत्सर्जी अंग संरचना और कार्य, जो यूरिन फॉर्मेशन होता है, परासरण नियंत्रण, वृक्क क्रियाओं का नियमन, रेनिन, एंजियोटेंसिन, आलिंदीय निट्रियो निट्रियरेटिक कारक एडीएच एवं डायबिटीज़ इंसिपिडस के बारे में आपको देखना रहेगा। ये ज़्यादा कठिन टॉपिक्स नहीं है, बस आपको समझने रहेंगे। अगर आप अच्छे से समझेंगे तो ट्वेल्थ तो आपका होगा ही होगा और नीट में भी आप अच्छा कर ले जाओगे अगर टॉपिक्स अच्छे से करते हैं आप। इसके बाद विकृतियां जो होती हैं उत्सर्जन तंत्र की, जैसे यूरीनिया यूरीमिया हो गया, रीनल फेल्योर हो गया, किडनी फेल हो जाती है, रीनल कैलकुलाई, किडनी की जो पथरी होती है, नेफ्राइटिस, इसके बारे में पढ़ना होगा। थोड़ा थोड़ा ये दिया होता है, ज़्यादा नहीं दिया होता। डायलिसिस क्या होता है, ठीक है, डायलिसिस क्या है इसके बारे में, और फिर आर्टिफिशियल किडनी, कृत्रिम वृक्क के बारे में पढ़ना होगा। इसके बाद गमन एवं संचलन वाले चैप्टर में कंकाल पेशी, संकुचनशील प्रोटीन एवं पेशी संकुचन, तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वयन में पढ़ना होगा आपको तंत्रिका कोशिका एवं तंत्रिकाएं, मानव का तंत्रिका तंत्र, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, परिधीय तंत्रिका तंत्र, ठीक है, सीएनएस और पीएनएस, विसरल तंत्रिका तंत्र, वीएनएस, तंत्र की प्रेरणाओं का उत्पादन एवं संवहन और रिफ्लेक्स एक्शन, प्रतिवर्ती क्रिया, टेंथ में नहीं पढ़ा था, यहाँ पर आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर रासायनिक समन्वयन और नियंत्रण में अंतःस्रावी ग्रंथियाँ जो डक्टलेस ग्लैंड्स होती हैं वो पढ़ना होगा। हार्मोन पढ़ने होंगे, मानव अंतःस्रावी तंत्र जैसे हाइपोथैलेमस हो गया, पिट्यूटरी ग्लैंड हो गई, hypothalamus, pituitary, pineal, thyroid, parathyroid, इसके बाद एड्रिनल, एड्रिनल ग्लैंड, ये सभी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं जिनके बारे में आपको पढ़ना होगा। इनसे जो हार्मोन्स निकलते हैं उनको पढ़ना होगा और उनके क्या प्रभाव होते हैं अधिकता और कमी पर, वो पढ़ने होंगे। इसके बाद गोनैड्स, ठीक है, हार्मोन की क्रियाविधि, प्रारंभिक ज्ञान है, दूत वाहक एवं नियंत्रक के रूप में हार्मोन्स के कार्य, कैसे ये शरीर, शारीरिक शरीर में विभिन्न क्रियाओं के मैसेंजर के रूप में काम करते हैं। अल्प एवं अतिक्रियाशीलता, अगर कोई ग्लैंड अल्प क्रियाशील या अतिक्रियाशील है तो क्या होगा, संबंधित विकृतियां जैसे बौनापन, acromegaly, cretinism, goitre, exophthalmic goitre और डायबिटीज़ और एडिसन का रोग जो होता है। सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छे से करेंगे तो फिर आपको बहुत ही अच्छे मार्क्स मिलेंगे। UP Board में तो मिल ही जाएंगे, नीट भी आपका अच्छा जाएगा बायो के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसके बाद प्रैक्टिकल कार्य है, अपना प्रैक्टिकल कार्य का अलग बनाएंगे वीडियो, और आपके जो टीचर्स होते हैं वो आपको प्रैक्टिकल कार्य बताते रहते हैं। इसके अलावा प्रैक्टिकल के लिए अलग से वीडियो आ जाएगा। सो तो ये सो ये था पूरा वीडियो जिसमें एक एक टॉपिक मैंने अच्छे से आपको बताया, क्लियर कराया। So guys, thanks for watching and listening me. दोस्तों को शेयर कर देना ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। सिलेबस अगर आपको ये डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप वहाँ पर पहुँच जाएंगे जहाँ पर आप क्लास नाइन से क्लास ट्वेल्व तक किसी भी सिलेबस का ये नवीनतम लेटेस्ट सिलेबस को डाउनलोड कर पाएंगे। So guys, thanks for watching and listening me and good luck for your future दोस्तों। Thank you and bye bye.